देश और प्रदेश की सरकारे भले ही जन्ता के हित्मे कानून बनाकर नया दिलाने की बात करती हूँ लेकिन हकीकत में नया पाना कितना कटिन और पेड़ा दायक है ऐसा ही एक मामला रीवा जिले के नगरपेसद माउगंज जहां पूर में पदस्त सफाई दरोगा निलंबन के बाद बहाल हुए और बहाली के बाद रिटायर हो गए पर अधिकारियों दारा उन्हें सुजना के अधिकार के तैद मागी गई बहाल करने के आदेश की प्रमाडिक छायप्रती की जानकारी 12 वर्शों बात प्लग नहीं कराई गई अभी रिटायर सफाई दरोगा दोरा सुजना अधिकार के तैद नकल लेने के लिए आवेदन दिये गए जिसकी अपील करने में फुद राज सुजना आयोग की कार्याले भूपाल पहुंचे जहां उनके भागुप होते हैं राज सुजना आयोग तो राहुल सिंग ने उनकी अपील की त्वरित सुनवाई सुरू करते हुए संबंधी ददिकारियों को नोटिस जारी किया है मौगंज नगर पैसद में पूर में पदस्थ सफाई दरोगा विद्या कांथ मिश्र सुजना आयोग भूपाल राज सुजना आयोग तो राहुल सिंग के सामने पस्तित होकर अपने प्रकरण के सीख्र सुनवाई के लिए आवेदन देने पहुंचे थे मिश्र ने अपने प्रकरण के जानकारी देते हैं राज सुजना आयोग तो के सामने भागोख हो गए उन्होंने जानकारी देते हैं था कि हम मौगंज नगर पैसद में सफाई दरोगा के पदपर पूर में पदस्त थे उन्हें सन्दोहजार 12 में दिलंबन उपरांत बाद में उन्हें बहाल कर दिया गया सफाई दरोगा मिश्र अपनी बहाली के आदेस के प्रमारी प्रत की नकल चाहते थे पर मिशले 12 साल से उन्हें कोई जानकारी नहीं दी गई और वे अपनी बहाली के आदेश के बिना ही डिटायर हो गए राज सोचना आयुक्त राहुल सिन्नी सुनवाई के दौरान पाया की विद्याकांत मिश्टा के अपील पर कूर के तीन कलिक्टलों द्वारा आरपी सोनी स स्युख संचालक नंगरी प्रशाशन विकास रीवा सन्भाग को जानकारी देने के लिए निर्देश जारी किया था पर अपीली अधिकारियों कलिक्टल की निरदेश को धता दे रहे से looking प्रसासनुमाई ने जानकारी उपलद नहीं कराई यहांन होई त्वारिक युक्तु राहुल सीग ने एक आदेश जारी किया है जिसमें लिखा गया है कि उपसंचाला के इस तरपर जारी हुई बहाली के आदेश की जानकारी मांगी गई थी इसके बावजून भी बुजुर्ग विद्याकांत मिश्रा को जानकारी से वंचित किया गया इस मामले में RTI अधनियम उलंगं करने वाले आर्पी सोनी को 25,000 जुर्माना का कारण बता मोटीश जारी किया गया है साथी तीन दिवस के अंदर जानकारी उप्रद कराने का भी निर्देश दिया गया है